डी एड के एकेडमी एक फ्री एजुकेशनल चैनल है, जिसका उद्देश्य ऐसे लोगों की सहायता करना है जिनके पास समय या संसाधनों की कमी है, लेकिन जो पढ़ना चाहते हैं और अपने दम पर आगे बढ़ना चाहते हैं। हम ऐसे छात्रों को एक ऐसा मंच प्रदान करना चाहते हैं जहां सभी लोग अपनी पढ़ाई पूरी कर सकें, सशक्त बनें और जीवन में आगे बढ़कर समाज को और बेहतर बना सकें। यही हमारी इस राष्ट्र देवता के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि है। साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका डी एंड के एकेडमी में। मैं हूं Bhagwat Dangi, founder D and K academy. और आज के हमारे एमसीक्यूज़ वाले वीडियो में हम बात करेंगे 700 MOST IMP MCQs, और ये Part - 6 यानी छठवां भाग है और आज 251 से लेकर 300 प्रश्नों तक की बात हम करेंगे। ये जो हमारा पार्ट है ना केवल MPPSC 2017 बल्कि उसके आगे भी जो एमपी लेवल के जो एग्ज़ाम होंगे, खासकर व्यापम के लिए जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, उन सब के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को आप देखें और इसके अंदर हम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सिर्फ उन्हीं को कवर किया गया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और जो लगातार परीक्षाओं में पूछे गए हैं। चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे हम ऑनलाइन टेस्ट सीरीज की। देखिए MPPSC 2017 के लिए एकेडमी के द्वारा पेपर फर्स्ट के लिए ऑनलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई है। इसके अंदर कुल 10 हाई क्वालिटी टेस्ट रखे गए हैं हमारे द्वारा, जिसमें एक टेस्ट हो चुका है, फोर्टी नाइन रुपीज़ पर टेस्ट इसका कॉस्ट है और थ्री नाइन्टी नाइन रुपये की पूरी टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको D K M P P S C dot com पे जाना पड़ेगा। और इसके अलावा यदि आप एक फ्री डेमो टेस्ट भी इसमें रखा गया है, आपने अभी तक डेमो टेस्ट नहीं दिया है तो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर फ्री डेमो टेस्ट दे सकते हैं, जिसका कोई चार्ज नहीं है, फ्री है। तो ये टेस्ट तो आप ज़रूर दें और यदि आपको अच्छा लगता है, आपको ये मदद करता है तो अगला टेस्ट भी दें। चलिए बात करते हैं वीडियो की। तो वीडियो में सबसे पहले आज का पहला प्रश्न, प्रश्न नंबर 251, रतन बामनी किसकी रचना है? मध्य प्रदेश में रचनाओं से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं, इसलिए हमारे हर वीडियो के अंदर 2 से 3 रचनाओं की हम जरूर चर्चा करेंगे ये एमसीक्यूज़ के अंदर, क्योंकि लगातार ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो रतन बामनी रचना है ये केशव दास जी की रचना है। केशव दास जी की काफ़ी सारी रचनाएं बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इनसे लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं मध्य प्रदेश में। तो केशव दास जी की रचना है रतन बामनी। वहीं बात करें जगनिक जी की, तो जगनिक जी की जो प्रमुख रचना है वो आल्हा उदल की जो लड़ाई है वो आल्हा उदल इनकी प्रमुख रचना है। भूषण जी की तो बहुत सारी रचनाएं हैं और सेंगा जी के जो भजन है वो फेमस है, तो इनके बारे में भी बात करेंगे। नक्श की बात करें तो नगशिख जो है ये भी केशव दास जी की ही एक रचना है।
अगला प्रश्न है, रोतेले किस जनजाति की उपजाति है? तो जनजातियों से प्रश्न मध्य प्रदेश में लगातार बनते हैं और जो रोतेले है वो कोल जनजाति की उपजाति है। कोल जनजाति बहुत ही महत्वपूर्ण जनजाति है उत्तर पूर्वी क्षेत्र की, खासकर मध्य प्रदेश का जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र है, जबलपुर और शहडोल सतना, वो वाला जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र है वहाँ की कोल जनजाति बहुत ही महत्वपूर्ण है। बात करें मध्य प्रदेश की कितने जिलों की सीमा राजस्थान के साथ बनती है या राजस्थान के साथ लगती है, तो मध्य प्रदेश के कुल दस जिले हैं जिनकी सीमा राजस्थान के साथ लगती है और उन दस जिलों के नाम कुछ इस प्रकार हैं। ये हैं झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, आगर मालवा, राजगढ़, गुना, शिवपुरी, श्योपुर और मुरैना। तो ये इंपॉर्टेंट जिले हैं जिनकी सीमा राजस्थान के साथ लगती है। बात करते हैं तानसेन साहब की, तो तानसेन किस वंश के राजाश्रय में थे? तानसेन साहब जो थे वो बघेल वंश के राजाश्रय में थे। इंपॉर्टेंट है, बघेल वंश के राजा का नाम था राजा रामचंद्र और ये रीवा के महाराज थे, रीवा के महाराज थे और उनके दरबार से फिर ये गए थे राजा अकबर के दरबार में। होलकर वंश के संस्थापक कौन थे? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। होलकर वंश के जो संस्थापक थे मल्हार राव होलकर साहब थे। ये बेसिकली मल्हार राव होलकर साहब जो थे किसान थे और उसके बाद इन्होंने अपने आप को इम्प्रूव किया और अपने क्षमताओं को बढ़ाया और अपनी जो क्षमताएं थी इनकी उसके बल पर ये पूरे राजा बने और होलकर साम्राज्य की इनके द्वारा स्थापना की गई थी। तो महाराज ये मल्हार राव होलकर थे और इन्हीं की जो पुत्रवधू थी अहिल्याबाई होलकर, ये इनकी पुत्रवधू थी और इन्होंने भी बहुत शानदार तरीके से राजकाज संभाला था। बात करें प्रश्न नंबर दो सौ सत्तावन की, तो हेलियोडोरस ने भागवत धर्म से प्रभावित होकर कहाँ गरुड़ ध्वज का निर्माण कराया था? तो बहुत फेमस प्रश्न है इतिहास का ये और मध्य प्रदेश से रिलेटेड है क्योंकि मध्य प्रदेश के विदिशा में ये निर्माण करवाया गया था और आज इस जगह को खंबा बाबा के नाम से जाना जाता है। खंबा बाबा के नाम से विदिशा के अंदर इस जगह को जाना जाता है, तो ये विदिशा के अंदर है। नचना कुठार का अभिलेख किससे संबंधित है? तो नचना कुठार एक बहुत ही शानदार जगह है जो भूमरा के पास में है और नचना कुठार में एक पार्वती मंदिर है जो बहुत ज़्यादा फेमस है। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं, ये गुप्तकालीन मंदिर है नचना कुठार का मंदिर, और आज हम बात कर रहे हैं यहाँ के अभिलेख की। तो नचना कुठार का जो अभिलेख है वो व्याघ्र राज से संबंधित है। व्याघ्र राज राजा हैं जो इनसे ये संबंधित है। अगले प्रश्न की बात करें तो चंदेल वंश की स्थापना की किसने की थी? चंदेल वंश बहुत ही महत्वपूर्ण वंश रहा मध्य प्रदेश के स्थापत्य की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि खजुराहो के जो मंदिर हैं वो इसी चंदेल वंश के राजाओं के द्वारा निर्मित किए गए हैं और इन्हीं के वंश में आल्हा उदल जैसे महान जो योद्धा थे वो हुए हैं। तो चंदेल वंश की स्थापना की थी नन्नुक ने। सही आंसर है नन्नुक। बात करें भूषण उल्लास की, भूषण उल्लास किसकी रचना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है भूषण उल्लास, जैसे नाम से ही स्पष्ट है भूषण जी की रचना है और भूषण जी की जो रचना है, अधिकतर रचना है वो उनके नाम से ही मिलते हैं, जैसे भूषण उल्लास है और दूषण उल्लास भी एक इनकी रचना है। इस तरह से बहुत सारी रचनाएं इनके जो अधिकतर रचना है उनके नाम के आगे भूषण लगा हुआ है या रचनाओं के नाम में पीछे की तरफ भूषण लगा हुआ है, तो इसलिए आप समझ जाइएगा तो भूषण दास जो भूषण उल्लास है वो भूषण की रचना है। डॉक्टर हरि सिंह गौड़ की बात करें तो डॉक्टर हरि सिंह गौड़ ने 1899 में किस अधिवेशन में भाग लिया था? कांग्रेस के अधिवेशन की बात चल रही है। जो हरि सिंह गौड़ साहब थे, जो बहुत बड़े शिक्षाविद थे, एक बहुत शानदार साहित्यकार थे, कवि थे, उपन्यासकार थे और एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है मध्य प्रदेश की और जिनके द्वारा मध्य प्रदेश का जो कॉलेज है उसकी स्थापना की गई थी। सागर यूनिवर्सिटी के नाम से पहले नाम था, आजकल उसका नाम हरि सिंह गौड़ विश्वविद्यालय है। तो बहुत ही फेमस है, उनकी बात भी करेंगे, इस, इस, इसकी स्थापना की भी हम बात करेंगे। तो ये जो हैं इनके द्वारा लाहौर अधिवेशन में इनके द्वारा शिरकत की गई थी। मंडला राजधानी थी। मंडला किस की राजधानी थी? तो मंडला राजधानी है गोंड की, गोंड राजाओं की राजधानी रही है मंडला। और रानी दुर्गावती जो थी इस समय की बहुत, मंडला की बहुत फेमस रानी रही रानी दुर्गावती, जिन्होंने अकबर के साथ युद्ध किया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो इसमें पूछा गया है निम्नलिखित में से किस क्षेत्र पर शुंगवंशीय राजा अग्निमित्र ने शासन किया था? बहुत फेमस प्रश्न है ये। विदिशा के अंदर, विदिशा जो जगह है वहां पर विदिशा क्षेत्र में राज किया था अग्निमित्र ने। मिट्टी की बारात किसकी रचना है? एक और इंपॉर्टेंट रचना फिर से पूछी गई है, मिट्टी की बारात बहुत फेमस रचना है डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन की। डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन जो हैं मध्य प्रदेश से रिलेटेड हैं। इनका जो कार्य क्षेत्र रहा है ये मध्य प्रदेश रहा है डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन जी का। और खासकर जो उज्जैन है वहाँ पर इनका कार्य क्षेत्र रहा है डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन का। और इनके जीवन की बड़ी महत्वपूर्ण समय इन्होंने मध्य प्रदेश में बिताया, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कवि रहे हैं। युग का मोल किसकी रचना है? तो युग का मोल जो है वो भी शिवमंगल सिंह सुमन जी की ही एक रचना है। शिवमंगल सिंह सुमन के बारे में एक मुझे छोटा सा किस्सा याद आ रहा है। ये एक बार जब, क्योंकि ये जो थे ये वही समय था जब भारत की आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, और एक बार शिवमंगल सिंह सुमन जी को आंखों पर पट्टी बांधकर एक जगह ले जाया गया, और जब इनकी आंखों से पट्टी हटाई गई तो इनके सामने खड़े थे चंद्रशेखर आज़ाद साहब। और चंद्रशेखर आज़ाद जी ने इनसे एक प्रश्न पूछा था, तो क्या आप ये रिवॉल्वर दिल्ली तक ले जा सकते हैं? और बहुत सरल स्वभाव के ये थे, और इन्होंने उस राष्ट्र, क्योंकि वो इनके कार्य को जानते थे और बहुत ही राष्ट्रवादी व्यक्ति थे ये, और चंद्रशेखर आज़ाद जो कि क्रांतिकारी थे, तो उनके बात को उन्होंने मानते हुए और वो उनका काम उन्होंने किया था। तो बहुत फेमस इनके समय का ये किस्सा है शिवमंगल सिंह सुमन जी के समय का। बात करें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ग्वालियर के नरेश कौन थे? अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तब जो ग्वालियर के नरेश थे वो जीवाजी राव सिंधिया साहब थे और उसी जीवाजी राव सिंधिया साहब के समय ही ग्वालियर की क्रांति हुई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो मध्य प्रदेश में कितने जिले छत्तीसगढ़ की सीमा से लगे हुए हैं? फिर ये प्रश्न है, इससे पहले राजस्थान की बात हमने की थी, तो मध्य प्रदेश के छः जिले हैं जो छत्तीसगढ़ की सीमा से लगे हुए हैं, वो हैं सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, डिंडौरी और बालाघाट। तो ये ज़िले इसके अंदर मध्य प्रदेश की सीमा से लगे हुए हैं। इसके अंदर आप ऑप्शन नहीं है छः जिलों का, तो यहाँ पर आप देख लें, ये इसका आ, इसको सिक्स कर लीजिए, छः ज़िले हैं, पाँच नहीं है, छः ज़िले हैं। निम्नलिखित में से कौन सी कृति राजा भोज की नहीं है? कौन सी कृति राजा भोज की नहीं है? इससे पहले एक वीडियो में हमने बात की थी जिसमें राजा भोज की कृतियों के बारे में हमने देखा था, तो स, जो संस्कृति कंठाभरण है ये भी राजा भोज की कृति है, समरांगण सूत्र है ये भी राजा भोज की कृति है, और विद्या विनोद ये भी राजा भोज की कृति है। लेकिन जो चरक संहिता है ये राजा भोज की कृति नहीं है, ये चरक की आ, कृति है, चरक की लिखी हुई बुक है। अगले प्रश्न की बात करें तो उज्जैन महाजनपद युग में किसकी राजधानी थी? उज्जैन महाजनपद युग की बात करें तो उज्जैन महाजनपद युग में जब उज्जैन जो था वो अवंती राज्य की राजधानी थी और अवंती का ही एक और नाम अवंती का जो है उसका नाम उज्जैन था। भोपाल राज्य भारतीय संघ में कब विलय हुआ? भोपाल राज्य जो था, क्योंकि भोपाल एक देसी रियासत थी और इसमें जो नवाब थे वो शासन किया करते थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में ही ये भारत में शामिल नहीं हो गया, बल्कि ये तो चाहते थे, जो यहाँ के नवाब थे वो चाहते थे कि भारत के संघ में शामिल ही ना हो, लेकिन एक जून उन्नीस सौ उनपचास को भोपाल रियासत मध्य प्रदेश जो भारत है, भारत संघ में शामिल हो गई। अगले प्रश्न की बात करें तो गंगा लहरी किसकी रचना है? गंगा लहरी बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है और यह है जगन्नाथ मिश्र साहब की। और जगन्नाथ मिश्र जो है इनके बारे में बहुत ही फेमस है और ये मुगल काल के समय में रहे हैं। देखिए हुआ क्या था, एक बार राजा जो जी शायद शाहजहाँ या जहांगीर दोनों में से एक की बात है, शायद शाहजहाँ थे, उनके समय में दिल्ली के अंदर एक विद्वानों के अंदर होड़ मची थी कि जो हिंदू हैं वो सही बोलते हैं या मुसलमान जो हैं वो उनका धर्म सही बोलता है। तो इसके बारे में एक बहुत बड़ा फिर शाहजहाँ के द्वारा एक आ, आयोजन करवाया गया शास्त्रार्थ का। उसमें शर्त ये रखी गई थी कि जो भी शास्त्रार्थ में भाग लेगा, जो हारेगा उसे जेल की सज़ा भोगनी होगी और जो जीतेगा उसको राजा के द्वारा इनाम दिया जाएगा। और फिर ये एक्सेप्ट किया गया सभी हिंदुओं के द्वारा भी और मुसलमानों के द्वारा भी। फिर जब ये और उसमें शर्त ये थी कि शास्त्रार्थ तभी खत्म होगा जब कोई निर्णय हो जाएगा, उससे पहले शास्त्रार्थ खत्म हो नहीं होगा। तो जो जगन्नाथ मिश्र साहब थे उससे पहले बहुत सारे पंडितों ने उसमें भाग लिया और सब एक कर एक एक करके हारते चले गए और सबको बादशाह के द्वारा पहुंचा दिया गया जेल के अंदर।
फिर ये बात जब ये जगन्नाथ मिश्र साहब जो थे ये बनारस यानी काशी के रहने वाले थे, जब इनको ये बात पता चली तो ये भी शास्त्रार्थ करने के लिए वहाँ चले गए। जब शास्त्रार्थ करने के लिए वहाँ पहुँचे तो इनने तीन दिन तीन रात लगातार शास्त्रार्थ किया और ये विजयी उसके अंदर हुए। जब ये विजयी हुए तो बादशाह ने इनसे पूछा कि आपको क्या चाहिए, तो इन्होंने कहा कि आप पहले जो सभी पंडित हैं उनको आप छोड़ दीजिए जेल से। तो राजा ने उनको जेल से छोड़ दिया। फिर पूछा अपने लिए कुछ मांग लीजिए, तो वहाँ पर साथ साथ का जो राजा था यानी जो बादशाह थे उनकी एक पुत्री जो वहाँ पर उनके साथ साथ को लगातार सुन रही थी, उन्होंने नज़र दौड़ाई तो उस आ, महिला के ऊपर, उस लड़की के ऊपर उनकी नज़र चल गई। उन्होंने कहा आप अगर कुछ देना चाहते हैं तो ये मुझे दे दीजिए। फिर उनने क्योंकि राजा बचन हार चुका था तो उसने अपनी लड़की की शादी इनके साथ कर दी। और ये जब वापस आए वाराणसी वाराणसी में तो इनका काफ़ी विरोध किया गया। इन्होंने एक मुसलमान से शादी की, इस चक्कर में इनका काफ़ी विरोध किया गया और इनको समाज से बाहर निकाल दिया। समाज से जब बाहर निकाल दिया तो ये गंगा जी को बड़ा प्रेम करते थे और उन्हीं के फिर उसमें गंगा जी की आराधना के रूप में इन्होंने गंगा लहरी की रचना की। और ऐसा कहा जाता है फिर इन दोनों पति पत्नी को गंगा जी ने अपने अंदर समा लिया था। आखिरी में जब इनकी मृत्यु नहीं हुई थी, इन्होंने खुद कहा था कि अब मुझे आपके अंदर संभालो माता, तो फिर इन्होंने गंगा जी ने इनके अंदर संभालिया। तो ऐसी इनकी कहानी है जगन्नाथ मिश्र साहब की। तो ये बहुत फेमस रचना है गंगा लहरी। हालांकि ये हमारा विषय नहीं था, लेकिन जो बात निकली तो मैंने आपको बता दी। बात करें गुर्जरा अभिलेख की, तो गुर्जरा अभिलेख किस राजा से संबंधित है? गुर्जरा अभिलेख बहुत इंपॉर्टेंट अभिलेख है और ये अशोक से संबंधित है। मध्य प्रदेश के अंदर अशोक के जो गुर्जरा है, गुर्जरा अभिलेख जो मिलता है वो दतिया जिले में मिलता है। इसके अलावा एक पान गुराड़िया अभिलेख भी है जो कि सीहोर जिले के अंदर, मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में मिलता है। तो ये दो अभिलेख हैं जो मध्य प्रदेश से प्राप्त होते हैं। बात करें अगले प्रश्न की, तो मध्य भारत के पहले राज प्रमुख कौन थे? सबसे पहले हम ये समझें कि मध्य मध्य भारत क्या है। देखिए, जब भारत आज़ाद हुआ, मध्य प्रदेश का जब गठन नहीं हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस और उन्नीस सौ छप्पन के बीच में जो मध्य प्रदेश था चार पार्टों में बटा हुआ था। एक था विंध्य प्रदेश, एक था सीपी एंड बरार, सीपी यानी कि सेंट्रल प्रोविंस और बरार, एक था भोपाल रियासत और एक था मध्य भारत। क्योंकि उसके अंदर ये हुआ था कि जो रियासतें थी, देसी रियासतें, उनको समाप्त कर दिया गया था। तो देसी रियासतों को जब समाप्त किया गया तो ये जो मध्य भारत था इसके अंदर ग्वालियर रियासत भी इसके अंदर पड़ती थी और इंदौर रियासत भी इसी के अंदर पड़ती थी। और जब ये दोनों कंडीशंस वहाँ हुई थी तो जो ग्वालियर रियासत थी उसके राजप्रमुख थे अलग और जो जीवा ये इंदौर रियासत थी इसके राजप्रमुख यानी कि राजा अलग थे। जब ये इसके अंदर मिली और दोनों को जब मिलाने के बाद राजधानी बनाने का निर्णय लिया गया कि ग्वालियर को राजधानी बनाया जाएगा, लेकिन जो होलकर साहब थे उनको ये मंजूर नहीं था कि राजधानी ग्वालियर को बनाया जाए या ग्वालियर को इंदौर से ज़्यादा दर्जा दिया जाए।
फिर उन्होंने उस पर आपत्ति जताई, तो फिर राज प्रमुख जो बनाया गया था जीवाजीराव प्रमुख को, जीवाजीराव को बनाया गया था और फिर उपराज्य प्रमुख का एक पद का सृजन किया गया और उप, उपराज्य प्रमुख बनाया गया सिंधिया जी को, तो माफ़ कीजिएगा होलकर जी को। तो ये दोनों के बीच में फिर सरदार पटेल साहब ने कॉम्प्रोमाइज़ करवाया था और उसके जो राज्य प्रमुख होते थे वो उनका जो स्थिति होती थी आज के राज्यपाल जो होते हैं उन्हीं की तरह उनकी स्थिति होती थी। तो ये दो पहले राज्य प्रमुख बने थे, ये जीवाजीराव सिंधिया बने थे और इनको जो शपथ दिलवाई थी वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने स्वयं आए थे और इनको शपथ दिलवाई थी। बात करें 274 रानी अवंतीबाई कहाँ की रानी थी? तो रानी अवंतीबाई जो थी रामगढ़ की रानी थी, रामगढ़ की लोधी वंश की ये थी और अट्ठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय में इनका बहुत विशेष योगदान रहा है और उसमें ये वीरगति को प्राप्त हुई थी रानी अवंतीबाई और रामगढ़ की ये रानी थी। अगले प्रश्न की बात करें तो अहिल्याबाई होलकर ने जो शासन की वागडोर कब संभाली थी? तो अहिल्याबाई होलकर इंदौर की बहुत फेमस शासिका रही, जिनको राजमाता के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने सन सत्रह सौ सड़सठ में राजवंश की बागडोर संभाली थी और बहुत ही कुशलतापूर्वक न्यायप्रिय तरीके से शासन किया और इसका शासन जो है इतिहास में बहुत ही फेमस है। बात करें सिंधिया वंश की आरंभिक राजधानी क्या थी, तो देखिए आज तो जो सिंधिया वंश की जो हमें पता है अधिकतर हम ग्वालियर से सिंधिया वंश को जोड़ के देखते हैं, लेकिन सिंधिया वंश की जो आरंभिक राजधानी वो ग्वालियर नहीं थी बल्कि उज्जैन थी। सिंधिया वंश के किस शासक ने ग्वालियर को अपनी राजधानी बनाया? तो सिंधिया वंश के जो दौलत राव सिंधिया थे इनके द्वारा ग्वालियर को अपनी राजधानी बनाया गया था। लोह युग के धूसर चित्रित मृदभांड मध्य प्रदेश में कहाँ मिलते हैं? तो इस समय के जो धूसर चित्रित मृदभांड हैं ये मुरैना और भिंड क्षेत्र में मिलते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो 279 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों की शुरुआत मध्य प्रदेश में कब हुई? तो 1904, सन 1904 के दौरान ये मध्य प्रदेश के अंदर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों की शुरुआत मानी जाती है। मध्य प्रदेश का प्रमुख वस्त्र जो फेमस है वो है चंदेरी। चंदेरी अशोकनगर के अंदर पड़ता है। चंदेरी की जो साड़ियां हैं वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी किस जिले को कहा जाता था? बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, सिंगरौली। सिंगरौली में बेढ़न जो जगह है वहाँ उसको मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहा जाता है। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो चचाई जलप्रपात है और ये बीहड़ नदी पर बना हुआ है। ध्यान दीजिएगा, बीहड़ नदी का नाम है और ये रीवा जिले में है चचाई जलप्रपात। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है ये। अगले प्रश्न की बात करें तो मध्य प्रदेश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी सागर यूनिवर्सिटी की स्थापना का वर्ष क्या है? तो 1946 1946 में सागर यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी और इस यूनिवर्सिटी की स्थापना में डॉक्टर हरि सिंह गौर साहब का बहुत बड़ा योगदान था। उन्होंने अपने पूरे जीवन की कमाई लगभग 21 लाख रुपए इस यूनिवर्सिटी को दान कर दिए थे और उन्हीं के दान पर, उन्हीं की ज़मीन पर ये सागर यूनिवर्सिटी खड़ी की गई थी। उनका सपना था कि सागर यूनिवर्सिटी जो इस तरह से जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, जिस तरह से इन दो यूनिवर्सिटीज़ का विश्व के अंदर नाम है, उसी तरह से इस यूनिवर्सिटी का भी नाम विश्व के अंदर हो। बहुत बड़े इतिहासकार, माफ़ कीजिएगा, बहुत बड़े साहित्यकार, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी रहे हैं डॉक्टर हरि सिंह गौर साहब। उन्हीं के द्वारा 1946 में इसकी स्थापना की गई थी और आज सागर यूनिवर्सिटी का नाम हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी है, मध्य प्रदेश की पहली यूनिवर्सिटी भी है। खजुराहो का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो खजुराहो के जो मंदिर हैं वो छतरपुर जिले के अंदर स्थित हैं। भीम बेटिका की गुफाएं कहाँ हैं? भीम बेटिका की गुफाएं भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इस इनको 2003 के अंदर विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है। तो भीमबेटका की जो गुफाएं हैं अब्दुल्लागंज रायसेन के अंदर हैं। महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है? तो महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में स्थित है, कालपी के पास में। तानसेन, तानसेन का मूल नाम क्या था? कई बार ये परीक्षा में पूछ गया है। तो तानसेन जी का जो मूल नाम था वो रामतनु पांडे था, रामतनु पांडे। और ये रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में थे, जो बघेल वंश के राजा थे। देवास प्रसिद्ध है, देवास प्रसिद्ध है करेंसी नोट की छपाई के लिए, क्योंकि यहाँ पर करेंसी नोट की छपाई होती है और आजकल नोटबंदी चल रही है तो बड़ी करेंसी की बड़ी समस्याएं चल रही हैं, तो इसलिए देवास और ज़्यादा याद आता है। तो करेंसी नोट की छपाई के लिए प्रसिद्ध है देवास। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी? देखिए बहुत ही कंफ्यूजिंग प्रश्न है, कई लोग गोंड बताते हैं, कई लोग भील बताते हैं, कई जगह कुछ लिखा है। मैं आपको क्लियर कर दूं, यहाँ तो इन जो ऑप्शन है इसके अंदर तो गोंड सबसे बड़ी जनजाति है, लेकिन एक जनजाति समूह के रूप में यानी गोंड और उसकी उपजातियों की जनसंख्या को अगर टोटल किया जाए तो गोंड सबसे बड़ी जनजाति है, लेकिन सिर्फ देखा जाए भील और उसकी उपजातियों को छोड़ दिया जाए, सिर्फ भीलों को जोड़ा जाए तो भील सबसे बड़ी जनजाति है। लेकिन ये प्रश्न बनता है तो इसका आंसर गोंड है। तो गोंड भारत की भारत की भी सबसे बड़ी है और मध्य प्रदेश की भी सबसे बड़ी जनजाति है। यहाँ पर माफ़ कीजिएगा, भारत के बारे में पूछा गया तो भारत की तो निसंकोच गोंड है और जो भील है भारत में वो तीसरे नंबर की सबसे बड़ी जनजाति। मध्य प्रदेश की बात कर रहा था, मध्य प्रदेश में जनजाति समूह को जोड़ा जाए तो गोंड सबसे बड़ी है और उस जनजाति समूह को ना जोड़ा जाए तो सबसे बड़ी जनजाति है भील। इंदौर में आकाशवाणी केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो इंदौर में आकाशवाणी केंद्र की जो स्थापना हुई थी 22 मई 1955 को हुई थी और मध्य प्रदेश में पहला ऐसा स्थान था जहां पर आकाशवाणी केंद्र की स्थापना हुई थी।
बात करते हैं अगले प्रश्न की। दो सौ इक्यानवे, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सोयाबीन कहाँ होता है? सोयाबीन मध्य प्रदेश को सोया स्टेट भी कहते हैं, तो मध्य प्रदेश का जो मालवा क्षेत्र है, मालवा रीजन, वहाँ पर सर्वाधिक सोयाबीन होता है। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो मध्य प्रदेश का देखिए भिंड जिला टच करता है उत्तर प्रदेश को, जो सतना है वो भी उत्तर प्रदेश को टच करता है, शिवपुरी उत्तर प्रदेश को टच करता है, लेकिन जो श्योपुर है वो राजस्थान को टच करता है, उत्तर प्रदेश को टच नहीं करता। निम्नलिखित में से कौन मध्य जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है? तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला जनसंख्या की दृष्टि से जो है वो हरदा है, और दतिया जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा है हरदा और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है दतिया। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? तो सभी को पता है, बहुत सिंपल सा प्रश्न है। रविशंकर शुक्ल साहब मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे और पट्टाभी सीतारमैया जो थे मध्य प्रदेश के पहले राज्यपाल थे। भारत के 12 ज्योतिर्लिंगों में मध्य प्रदेश में ज्योतिर्लिंगों की संख्या कितनी है? भारत के अंदर 12 ज्योतिर्लिंग है, जो भगवान शिव के ज्योतिर्लिंग है वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। उनमें से मध्य प्रदेश के अंदर दो ज्योतिर्लिंग हैं, एक है महाकालेश्वर उज्जैन में और दूसरे हैं ओंकारेश्वर में, ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग। ये दो ज्योतिर्लिंग है जो मध्य प्रदेश के अंदर है। बात करते हैं मांडू की, तो मांडू में निम्नलिखित में से कौन सा कौन संबंधित है? जीवाजी राव, ये मांडू से संबंधित नहीं है, इंदौर से संबंधित हैं। रानी रूपमती, रानी रूपमती जो है वो मांडू से संबंधित है। अलाउद्दीन खां साहब मेहर से संबंधित है और झलकारी बाई जो है ये रानी रूप अवंती बाई से संबंधित हैं। तो रानी रूपमती है, रानी रूपमती और बाज बहादुर जो थी इनकी बहुत फेमस प्रेम कहानी रही है। अकबर ने फिर इनके ऊपर रानी रूपमती और बाज बहादुर के ऊपर आक्रमण भी किया था, तो वो बहुत फेमस प्रेम कहानी रही रानी रूपमती की बाज बहादुर के साथ। तो ये मांडू यानी मांडू जो है धार के अंदर है, तो रानी रूपमती संबंधित है। और रानी रूपमती का महल बहुत प्रसिद्ध महल है, बाज बहादुर का महल भी प्रसिद्ध महल है मांडू के अंदर। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश की कौन सी जनजाति जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी है? तो इनके अंदर जो जनजातियां दी गई है इसमें जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो भील जो जनजाति है वो सबसे बड़ी है। निम्नलिखित में से मूर्ति कला का प्रसिद्ध स्थान फड़के स्टूडियो कहाँ है? तो फड़के स्टूडियो जो है वो धार के अंदर है। और मूर्ति कला जो मूर्तियाँ आपने देखी होगी, जो स्टैचूज आप देखते हैं, विभिन्न महापुरुषों के स्टैचू जो आप बनते हैं, वो अधिकतर स्टैचू जो पूरे भारत के अंदर बनते हैं वो यहीं पर बनाए जाते हैं। और ये बहुत फेमस जगह है। डॉक्टर फड़के जो थे, राम रामराव फड़के जो उनका नाम था, डॉक्टर फड़के, वो इसके आधारशिला उनके द्वारा इसकी रखी गई थी।
बात करें आखिरी दो प्रश्नों की, तो मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष अखिल भारतीय शास्त्रीय नृत्य उत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ये जो शास्त्रीय नृत्य उत्सव है ये आयोजित किया जाता है खजुराहो के अंदर, जो टीका खजुराहो जो है छतरपुर के अंदर है और यहाँ के चंदेल वंश के राजाओं के द्वारा बनाए गए जो मंदिर हैं बहुत ही फेमस है। पचमढ़ी होशंगाबाद के अंदर है, ग्वालियर में तानसेन समारोह होता है और ओरछा जो है वो टीकमगढ़ के अंदर है। मध्य प्रदेश का महालेखाकार कार्यालय कहाँ है? A G M P, A G M P यानी मध्य प्रदेश का महालेखाकार कार्यालय जो है वो ग्वालियर के अंदर। ध्यान रखिएगा, जो अधिकतर शासकीय कार्य कार्यालय वो आपको भोपाल के अंदर मिलेंगे, लेकिन जो महालेखाकार कार्यालय है वो ग्वालियर के अंदर है। तो चलिए हमारा ये जो वीडियो है यहीं समाप्त होता। अगले वीडियो में हम बात करेंगे प्रश्न नंबर तीन सौ एक से लेकर तीन सौ पचास की। तो आप इसी तरह से हमारे वीडियोस को आप देखते रहिए, आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कि आइए आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। यदि आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आ, उसके लिए बहुत ही आ, आपका धन्यवाद। आप इन्हें लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं। साथ में आप हमारे और वीडियोस यहाँ पर मैं डाल दे रहा हूँ, आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि इस तरह के और भी वीडियोज़ आपको समय से प्राप्त होते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।